हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलेश सिंह और आज मैं आपके सामने अपना एक छोटा सा वीडियो लाया हूं और इस वीडियो में मैं बताऊंगा स्ट्रेटजी 2024 27 अक्टूबर यूपीपीसीएस हम कैसे सटीक तैयारी के साथ पास होंगे, क्योंकि अब हमारे पास दिन बचे हुए हैं बहुत ही कम। तो आइए जल्दी से आपको वीडियो को पूरा देखना है, समझना है और ऐसे ही आपको तैयारी करना है। तो यूपीपीसीएस में कैसे होंगे पास, क्योंकि पेपर आपका है 27 अक्टूबर को। तो आइए चलते हैं, जल्दी से देखते हैं कि आखिर क्या हो हमारी जो है रणनीति। जैसे कि हमारा ये यूपीपीसीएस है 2024 को है प्रारंभिक परीक्षा, तो हमारी रणनीति कैसी हो 27 अक्टूबर ये प्रारंभिक परीक्षा को लेकर। हमारे पास दिन कितने बचे हुए हैं, अगर हम अगस्त के मानते हैं 20 दिन और सितंबर के लेते हैं 30 दिन और अक्टूबर को हम 27 ना मान करके हम उसमें दिन लेते हैं केवल 20, यानी हमारे पास बचे हुए हैं करीब 70 दिनों की रूपरेखा बची हुई है। तो इन 70 दिनों में हम किस तरीके से अब यहाँ से आगे बढ़ेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं कि जीएस में आपके 150 क्वेश्चन आते हैं, इसके लिए आपको उठाना है घटना चक्र और 10 साल के सारे पीवाईक्यू को एक बार आपको देख लेना है, उनके एक्सप्लेनेशन बॉक्सेस के साथ अच्छे से देखना है, कोई भी गद्दारी अपने साथ नहीं करना है, क्योंकि पेपर आपका है इसलिए कोई भी गद्दारी नहीं करना है अपने साथ। खूब बिल्कुल लग करके, चाहे नींद को त्यागना पड़े, खाने को भूलना पड़े, लेकिन अब आपको रातों की नींद को छोड़ना होगा। और अगर हम बात करें करंट की, तो करंट में आएंगे करीब 30 से 35 क्वेश्चन, उसमें आपको छूना है 27 से 28 क्वेश्चन का आंकड़ा। अगर आपने छू लिया तो आप यूपीपीसीएस में सिलेक्ट जरूर हो जाएंगे। आपको अप्रैल से सितंबर तक की क्रॉनिकल की आती है, समसामयिक जो है मैगजीन आती है मंथली, एक मैगजीन में 40 पन्ने होते हैं, 6 महीने की आपको ज़रूर उठाना है, यानी कि 240 पन्ने आपको करंट में पढ़ करके जाना है। इसी के साथ अगर आपने कोई मॉक टेस्ट ज्वाइन किया हो तो मॉक टेस्ट से आप अपनी तैयारी की जो दिशा और दशा है उसको भी आप समझते रहने की कोशिश करेंगे। तो क्रॉनिकल समसामयिक 40 पन्ने की एक किताब है, 6 महीने की आपको करके जाना है, मतलब जाना है। कैसे करेंगे अब ये आपके ऊपर है, ठीक है। आगे आगे ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने चौथे में। बेसिक्स के लिए आपको 10 साल का बेसिक्स और पीवाईक्यू करना है। आपको 10 साल के बेसिक आपने किया होगा, पीवाईक्यू आपको उठाना है घटना चक्र से, और पूरे जीएस का आपको 10 साल का, जीएस ही नहीं, जीएस हो या फिर सीसैट हो, आपको घटना चक्र को उठाकर 10 साल का आपको सारा पीवाईक्यू करके जाना है। हिस्ट्री में आपको प्राचीन, मध्य और आधुनिक में ल्यूसेंट और घटनाचक्र प्राचीन के लिए, घटनाचक्र से मध्यकालीन भारत के लिए, और आधुनिक यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री के लिए ल्यूसेंट के सभी बॉक्सेस को पढ़ना है। और इसी के साथ साथ घटनाचक्र से पीवाईक्यू को भी अपने बुद्धि में सजा करके रखना है। आर्ट और कल्चर से एक या दो या दो या तीन क्वेश्चन आएंगे, अगर छूट गए तो भी अच्छा, हो गया तो भी अच्छा, कोई बहुत ही ज़्यादा फर्क आपके ऊपर नहीं पड़ने वाला है। आइए देखते हैं कि आगे क्या है। आगे आपके सामने है जियोग्राफी। जियोग्राफी में इंडियन और ये होता है वर्ल्ड। इंडियन ज्योग्राफी में आपको एनसीईआरटी उठाना है इलेवेंथ क्लास की, उसमें से क्लाइमेट और रिवर्स की बातों को कर लेना है। बहुत ही पतली किताब होती है, दो या तीन दिन में बिल्कुल चपाट मार के आपसे हो जाएगा, इसमें कोई भी खतरा नहीं है। और इसी के साथ साथ आपको इंडियन ज्योग्राफी के लिए आपको घटना चक्र का सारा पीवाईक्यू देख लेना है, पिछले 10 साल में क्या क्या आया। ऐसा अगर हुआ तो आपका इंडियन ज्योग्राफी हो जाएगा। वर्ल्ड के लिए आप सारे 10 साल के पीवाईक्यू को आप एक बार देख लेंगे तो आपकी एक पकड़ उसमें मजबूत हो जाएगी। तो ये हमने आपको बता दिया है। और इसी के साथ साथ अब आपको करना क्या है कि ये आपको लगातार ध्यान देना है कि आपका पेपर 27 अक्टूबर को है, तो इसलिए आपको ये तैयारी आपको करना है, यानी पास होना है। अगर आपने कर लिया तभी आप SDM, DSP, RTO, ARTO, CO, कोतवाल जो भी आप बनेंगे आप अपने दम पर बनेंगे। तो मैं हूं नीलेश सिंह और अब मैं आपसे मुलाकात करूंगा इसके दूसरे वाले खंड को लेकर। मैं डिस्कस कर रहा हूं रणनीति क्या हो सटीक 27 अक्टूबर 2024 यूपी पीसीएस के लिए। तो देखना ना भूलिएगा हमारा अगला वीडियो। और जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे UPSC IAS by Nilesh sir को सब्सक्राइब अगर आपका दिल करता है तो जरूर करें। तो दीजिए नीलेश सिंह को इजाजत, सभी को शुभकामनाएं, बिल्कुल मस्त रहें और सफल होकर के अगली जो मुलाकात हो वो आपकी सफलता के साथ हो। चलता हूं, बाय बाय, शुक्रिया, जय हिंद, love you all, take care, bye.